हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में आज NVS lab attendant की तैयारी करने वाले कुछ विद्यार्थियों के जो डाउट्स हैं वो थोड़े बहुत क्लियर करने वाला हूं। कुछ विद्यार्थी जो मेरे को लगातार पूछ रहे हैं वो चीजें मैं यहाँ पर क्लियर करूंगा। सबसे पहली चीज, आपके एक डाउट आ रहा है कि सर हमें लैब मैनुअल पढ़ना है या नहीं। भाई साहब देखो, लैब मैनुअल तब पढ़ना था जब ईएमआरएस की वैकेंसी थी। किसकी वैकेंसी थी? ईएमआरएस, एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल। ठीक है, एक चीज और बता दूं, जो भी इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं वो मैंने रियलाइज किया है, मैंने NVS का पेपर दिया है, NVS के पेपर को एनालाइज किया है, उसके आधार पर बता रहा हूं। मैंने खुद ने पेपर दे रखा है, मुझे पता है। और अगर आप लोगों को मेरे पे विश्वास नहीं है तो कोई जरूरत नहीं है आपको ये पूरा वीडियो देखने की। मैं अभी ही कह रहा हूं, आप जा सकते हैं, क्योंकि ये कमेंट नहीं करे बाद में कि सर वो टीचर ऐसे कह रहा है, वो टीचर ऐसे कह रहा है। देखो, सबका अपना अपना व्यू है, आपको विश्वास, आपको पता होना चाहिए कि जिसने पेपर ही नहीं दिया NVS का वो भी अब यूट्यूब पे तो बता रहा है, मैं उसका क्या कर सकता हूं। मैं थोड़ी उसको कहूंगा कि भाई तुम मत बताओ। उसकी देखो आज स्वतंत्रता है और उसके पास अधिकार है, वो कुछ भी उसकी इच्छा है वो वीडियो अपलोड कर सकता है। आपको पहचानना है कि गलत इंफॉर्मेशन क्या है और सही इंफॉर्मेशन क्या है। और इसका सीधा सा तरीका है, क्या तरीका है, आप pyq पेपर उठाइए। भाई ये जो है NVS का मैंने दो पेपर आपको प्रोवाइड करवा दिए। कितने? दो pyq पेपर अपलोड करवा दिए टेलीग्राम पर। हमारा टेलीग्राम है RAJASTHAN ACADEMY SIROHI, उस पर जाकर के ये दोनों पेपर आप प्रिंट निकालिए, एक एक क्वेश्चन देखिए, आपको पता चल जाएगा कि क्या ये लैब मैनुअल से कोई क्वेश्चन आया है या नहीं आया है। ठीक है, और ईएमआरएस के अंदर स्पष्टली मेंशन था कि लैब प्रैक्टिकल से रिलेटेड नॉलेज होना चाहिए। NVS के पेपर में कोई ऐसा प्रैक्टिकल रिलेटेड क्वेश्चन नहीं आया है। इसके अंदर जो क्वेश्चन आया है वो कोई प्रैक्टिकल नहीं है, वो सीधे सीधे से आपको बता दूं कि थ्योरेटिकल क्वेश्चन आ रहे हैं, न्यूमेरिकल क्वेश्चन आ रहे हैं। हाँ, एक दो क्वेश्चन ऐसे जरूर आए हैं जिनको आप ये मान सकते हैं कि प्रैक्टिकल है, लेकिन वो प्रैक्टिकली नहीं थे, वो भी थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, आपने नहीं पढ़े हैं इसलिए आपको लगा होगा कि वो प्रैक्टिकल है, लेकिन हम पढ़ा रहे हैं, हम लैब, हम खुद लैब संभाल रहे हैं, हमने प्रैक्टिकल करवाए हैं, हमें पता है। और ईएमआरएस के लिए भी लैब मैनुअल पूरा मैंने पढ़ा रखा है, टेंशन मत लेना, मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको लैब मैनुअल पढ़ा दूंगा। एग्जाम में नहीं आया फिर क्या करोगे? इंस्ट्रूमेंट के बारे में बता दूंगा, जितने इंस्ट्रूमेंट है सब बता दूंगा, डायग्राम समेत बताए थे ईएमआरएस में आया भाई, वहां syllabus में था या नहीं है, इस चीज को समझे आप थोड़ा सा। इसके लिए pyq एनालाइज करें, मैंने खुद ने एक पूरा पेपर एनालाइज करके आपको बता दिया है, तो फिर आप क्यों नहीं समझ रहे हो चीज को, है ना। दूसरा, कुछ विद्यार्थी कह रहे हैं कि सर जो आप पढ़ा रहे हो वही आएगा क्या? अरे भाई ऐसा कैसे हो सकता है, है? जो मैं पढ़ाऊं वही आएगा, ऐसा कैसे कह सकता हूं मैं?
मैं एक शिक्षक हूं और मैं इतना जरूर कह सकता हूं कि जो आपको मेरे द्वारा पढ़ाया जा रहा है आप उस पर विश्वास कर सकते हैं। आपका हर एक कॉन्सेप्ट मैं क्लियर कर दूंगा, है ना। साइंस के अंदर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इसके जो कॉन्सेप्ट है, जहां जहां से आपके एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आए हैं वो सभी कॉन्सेप्ट आपके क्लियर होंगे और आपको जो है साइंस की एक समझ विकसित हो जाएगी। अब मैंने मान लो न्यूमेरिकल के अंदर कोई संख्या ले ली और न्यूमेरिकल आया वही, लेकिन उसमें संख्या बदल कर आ गई, तो वो तो मैं थोड़ी, अब ऐसा मेरे हाथ में नहीं है। इतना भी मैं जो है कोई वो नहीं हूं एग्जामिनर उस लेवल पे जाकर के सोचेगा कि मैं भी उसी के लेवल का सोचूं जाकर, नहीं हो सकता। This is not possible, किसी वैकेंसी में नहीं हो सकता। बाकी आप खुद अपना जो है कंटेंट देखेंगे, हमारी क्लासेस आ रही है, आप यूट्यूब पे देखो। और मेरे पास तो मैं किसी से पैसे तो मांग नहीं रहा, क्या पैसे दो और मेरा कोर्स खरीदो। मेरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट है, मेरा कोई ऐप वैप कुछ है नहीं, ठीक है। था वो भी हमने बंद कर दिया है, कोई रिन्यू विन्यू नहीं है अभी उसका। तो अब जब हम ऐप ही नहीं चला रहे तो आपको इच्छा है आप आइए पढ़िए, आपको अच्छा लग रहा है तो पढ़ो, विश्वास हो तो आप हमारे साथ जुड़े रहो, नहीं तो मैं किसी हर एक विद्यार्थी को नहीं बोलने वाला कि ये करना वो कर। आपकी वो हेडेक है, आपको वो लेना पड़ेगा कि किस टीचर से पढ़ना है। कोई सर बेस्ट कोचिंग बता दो, भाई बेस्ट कोचिंग क्या है, ये जो कंटेंट दे रहा हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ लो ना, और जिसने सिलेक्शन लिया उसको नहीं मान रहे हो, बाकी आपकी इच्छा है। फिर हमने तो पढ़ दिया है, पेपर दिया है, सिलेक्शन लिया है, यूं थोड़ी बता रहे हैं आपको। और, और आपके क्या डाउट आते हैं, बेस्ट बुक्स वगैरह पूछते रहते हैं आप, तो बेस्ट बुक्स वगैरह ये सब मैंने बता दिया है ऑलरेडी। प्लेलिस्ट में जाओ, वहां पर मैंने पहले तीन वीडियो वो अपलोड किए हैं जो आपके डाउट्स रहते हैं वो सब क्लियर हो जाएंगे। उसके बाद में मैंने जो है पढ़ाना शुरू किया था और मेरी पांच से छह क्लासें हो चुकी है, तो आप उन क्लासेस को भी जरूर देखें। हमें क्या है कि भूत चढ़ा हुआ है कि क्लासेस तो जाए तेल लेना है, अपने तक पहले डाउट क्लियर करो, और जो डाउट है ही नहीं कोई लेना देना उस डाउट का। अब ये डाउट होता है क्या बेस्ट कोचिंग कौन सी करूँ सर, तो ये जो सामान्य जानकारियां हैं, फॉर्म कहाँ से भरू, भाई फॉर्म कहाँ से भरेगा, ई मित्र से भर दे या फिर खुद के लैपटॉप से भर दे। ये चीजें मैं क्लियर करने के लिए नहीं हूं। मैं आज ये फाइनल वीडियो था मेरा, अब मैं आगे से पढ़ाई के वीडियो लाऊंगा, आपको देखने हैं तो देखिए, नोट्स बनाने हैं तो बनाइए, पर मैं ये एक एक विद्यार्थी को फालतू के जो है आपके आ, सवालों के जवाब नहीं दे सकता, ये मैं पहले ही बता दूं आपको। हाँ, ये एक अच्छा डाउट था कि भाई लैब मैनुअल पढ़ना है कि नहीं, तो मैंने आपको बता दिया कि pyq में से चेक कर लो। अब कुछ भी डाउट पूछना ये औचित्य नहीं है, आप भी इस चीज को समझे। आप ट्वेल्थ पास हैं, आप lab attendant की तैयारी कर रहे हैं और फिर आप एक सरकारी सेवक बनना चाहते हैं और आपको इस चीज की भी समझ नहीं है कि आपका पाठ्यक्रम क्या है, आपको पेपर एनालाइज नहीं आ रहा है, तो दोस्त आपको जो है पहले इन चीजों को सीखना होगा। अपने आप को तपाओ थोड़ा सा, अपने आप को भर्ती के लिए सिलेक्शन लेना है तो अभी मेहनत करो। हमने जो पहली वीडियो अपलोड करी है क्लास की, उस पर आज 2000 से ज्यादा व्यू है और बाकी की जो वीडियो है उस पर 400-500। क्यों भाई 1500 विद्यार्थी कहाँ गए? कहीं कहीं गए नहीं है, वो इधर ही है। लेकिन देखे कौन? अरे वैकेंसी की एग्जाम डेट आने दो फिर पढ़ेंगे। अरे एग्जाम डेट भी आएगी, कई वैकेंसियां निकाल चुके हैं और कईयों को देखा है सिलेक्शन लेते हैं और कईयों को देखा है रोते हुए भी। कई बाद में ही फोन करते हैं सर गलती हो गई थी, अब आगे ये ध्यान रखूंगा वो करूंगा। तो ऐसी गलती करते ही क्यों?
गलती करनी ही क्यों है जिसमें पछतावा हो, है ना, बचो यार। तो धन्यवाद, आप इसी तरह अपना प्यार बनाए रखें। बाकी आपको जो मेरे को समझाना था आज मैंने समझा दिया है, ठीक है। इस लैब मैनुअल के चक्कर में मत फंसना। अभी अगर पढ़ना हो ना तो पढ़ा देंगे, वीडियो पढ़े हैं दे दूंगा आपको, आप पढ़ लेना, कोई दिक्कत नहीं है मुझे, ठीक। चलिए, और ये और बता दूं कि अभी NVS की अगर अच्छे से तैयारी करोगे तो ये चीजें बेसिक जो यहाँ तैयार होगा वो आपके राजस्थान लैब अटेंड lab Assistant में काम आएगा। साथ ही साथ आगे वापस से ईएमआरएस की वैकेंसी आ रही है तो ईएमआरएस में वापस काम आ जाएगा, ठीक है। तो धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।